तो दोस्तों welcome back. आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं फेम की, पॉपुलैरिटी की। जब ये ज़्यादा मिल जाए, सर पर चढ़ जाए तो कितना बुरा यहाँ पर जो है वो साइड इफेक्ट हमें मिलता है। कुछ ऐसी बायोपिक, कुछ ऐसी रियल स्टोरीज के साथ बनने वाली movies जो best Top 5 movies हैं वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। लास्ट 3 जो है वो मेरी फेवरेट रही हैं, आपके साथ शेयर करूंगा। शुरू करते हैं वीडियो। नंबर 1 पर शकुंतला देवी। अभी इनका खुद का रियल नाम भी है, मूवी के अंदर भी यही नाम है, मूवी का भी यही नाम है। 2020 में रिलीज हुई थी, आईएमडी पर 6.1 की रेटिंग मिली है। स्टोरी की बात करें तो एक ऐसी महिला औरत, एक ऐसी लड़की दिखाई जाती है जिसका दिमाग ही कैलकुलेटर है, जिसका दिमाग ही कंप्यूटर है। कोई भी मैथ्स की प्रॉब्लम हो, कोई भी मैथमेटिक की बड़ी प्रॉब्लम हो, कोई सवाल हो, उसको बगैर कैलकुलेटर के, बगैर कंप्यूटर के अपने दिमाग से ही फौरी तौर पर सॉल्व करती है और रिकॉर्ड्स भी बनाती है, कुछ टाइम लिमिट के अंदर कुछ मैथमेटिक के आंसर देती है। और वही सब कुछ देखने के बाद पॉपुलैरिटी मिलती है, फेमस हो जाती है, वर्ल्ड जो है वो ट्रैवल करना शुरू करती है, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में जाना शुरू करती है। अभी जो फेम मिल रही है वही गले पड़ती है, क्योंकि अपनी लाइफ स्टाइल को उसी तरीके से बनाना, उसी तरीके से ढालना और फिर जो अपना रिलेशनशिप है दूसरों के साथ, उस सबको भी ये अफेक्ट करता है। और यही सब कुछ जो है वो आपको इस मूवी के अंदर इस जर्नी को दिखाया गया है। इंटरेस्टेड हो तो देख सकते हो। नंबर 2 की बात करें, नो वन किल्ड जेसिका करके मूवी का नाम था, 2011 में रिलीज हुई, आईएमडी पर 7.1 की रेटिंग मिली और मिस्ट्री और ड्रामा थ्रिल की कैटेगरी में इस मूवी को रिलीज किया गया। और सबरीना लाल एंड मीरा ये दोनों इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट की तरह पर ये इन्वेस्टिगेशन कर रहे होते हैं और इन्वेस्टिगेट करते हैं कि इसकी बहन को किसने मारा है। अब मारना जो है वो पता चलता है कि एक ऐसे दबदबे वाले, रोब दबदबे वाले पॉलिटिशियन के बेटे ने या पॉलिटिशियन ने जो है वो इसको मारा है। और तीसरे नंबर पर बीइंग द रिचर्ड 2021 में मूवी रिलीज हुई थी, 6.1 की आईएमडी पर इस मूवी को रेटिंग मिली। और लूसील बाल और डेसी आर्नास करके कुछ नाम था, ये दोनों पॉपुलर उस टाइम के हॉलीवुड के पॉपुलर आपको एक्टर्स जो हैं या सेलिब्रिटीज जो हैं वो आपको नजर आएंगे। और बायोपिक है तो एक्टर्स जो है वो इनके कैरेक्टर को प्ले करते हुए इस मूवी के अंदर आपको नजर आने वाले हैं। 2021 में ही ये मूवी रिलीज हुई थी। अब इसके अंदर दिखाया जाएगा किस तरीके से एक सीरियल के हिट होने की वजह से दोनों जो लीड एक्टर और एक्ट्रेस थे वो दोनों प्यार में पड़ते हैं और प्यार में पड़ने के बाद जो इनकी लव लाइफ है वो किस तरीके से कॉन्ट्रोवर्शियल बनती है, मीडिया का टॉपिक बनती है, हॉट टॉपिक बनती है, जिसकी वजह से इनके लाइफ के ऊपर वो इफेक्ट करना शुरू हो जाती है और इनकी लाइफ जो है वो बर्बाद होने की तरफ, इनका करियर जो है वो बर्बाद होने की तरफ जा रहा होता है। ये सब कुछ, ये प्रॉब्लम जो है वो आपको इस मूवी में दिखाई गई है। नंबर 4 पर जॉडी 2019 में रिलीज हुई, म्यूजिकल रोमांस की कैटेगरी में जो है वो ये मूवी को रिलीज किया गया। ये कहानी है एक टैलेंटेड सिंगर की, जॉडी गार्लैंड जिनका नाम है। अब ये लंदन में पॉपुलर हुई लेकिन लंदन से चले जाती है किसी और कंट्री या सिटी, जिसकी वजह से जो है वो ये गुम हो जाती है, इनका नाम लेने वाला कोई होता नहीं है। लेकिन कुछ टाइम के बाद रिटर्न होता है। अब ये क्यों गई थी और ये कब आ रही है, कैसे आ रही है, वो सब कुछ आने के बाद अब ये दोबारा अपनी सक्सेस को अचीव करना चाहती हैं, वही पॉपुलैरिटी, वही पीक जो है वो दोबारा चाहती हैं और ये वही सब कुछ आपको इस मूवी में दिखाया जाना है। लेकिन फिर एक म्यूजिशियन से एक मीटिंग होती है जिससे प्यार हो जाता है, वो सब कुछ प्यार रोमांस जो है वो भी आपको दिखाया जाएगा। नंबर फाइव पर स्पोर्ट्स ड्रामा की कैटेगरी में रिलीज होने वाली मूवी आईएमडी पर 5.6 की इसको रेटिंग मिली। शाबाश मिथु करके इस मूवी का नाम था और ये जो मिथु थी ये एक क्रिकेटर बनना चाहती थी, फीमेल क्रिकेटर, और ये बनती भी है। उसमें क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, क्या हर्डल्स आती हैं, इंटरेस्टेड हो तो देख सकते हो। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।